दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स के बारे में, trading certificates के बारे में और mandatory certificates के बारे में। तो जब भी सर्वेयर जो है वो पूछ ही लेते हैं कि बताओ कि स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स होता क्या है, तो हम लोग बोलेंगे कि ऐसे सर्टिफिकेट्स जो कि बाय लॉ है उसको हम लोग स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स बोलते हैं। जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं तो उसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस होना ज़रूरी है, तो वो बाय लॉ है, ऐसा नहीं है। तो वैसे ही जो भी सर्टिफिकेट जो बाय लॉ होते हैं उसको हम लोग स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स बोलते हैं। तो वो पूछेंगे हम लोगों से कि एग्जांपल बताओ कि स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स के एग्जांपल क्या है। तो सोलास के अगर जो अपेंडिक्स है, जो सोलास बुक के लास्ट में अपेंडिक्सेस दिया हुआ है, उसमें सारे सर्टिफिकेट मेंशन है, जैसे cargo ship safety certificates, cargo ship safety equipment certificate, cargo ship safety radio certificates, cargo ship safety construction certificates. तो ये सारे सर्टिफिकेट्स क्या हैं, वो स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स हैं। अब दूसरे जो सर्टिफिकेट्स हैं, जैसे इंटरनेशनल रोड लाइन सर्टिफिकेट हो गया, इंटरनेशनल ऑयल पोल्यूशन या एयर पोल्यूशन प्रिवेंशन सर्टिफिकेट हो गया, टनेज सर्टिफिकेट है, डॉक्यूमेंट्स ऑफ कंप्लायंस है, सेफ्टी मैनेजमेंट सर्टिफिकेट्स है, इंटरनेशनल शिप सिक्योरिटी सर्टिफिकेट्स है, मिनिमम सेफ मैनिंग सर्टिफिकेट्स। तो वैसे बहुत ज़्यादा सर्टिफिकेट्स है जिनका जो लिस्ट है वो, अ, सोलास के चैप्टर में जो अपेंडिक्सेस लिखा हुआ है उसमें अपेंडिक्स वन में बहुत अच्छे तरीके से सारे सर्टिफिकेट्स को मेंशन किया गया है और उसमें अच्छे से लिखा हुआ है कि, अ, which all certificates have to be carried on board. तो वहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, बट एक रफ आइडिया के लिए अब बात करते हैं कि जब mandatory certificates क्या हो गया। mandatory certificates वो होते हैं जो कि जैसे international oil pollution prevention certificates हो गया, तो ये सारे सर्टिफिकेट्स mandatory सर्टिफिकेट्स हो जाएँगे। और जब हम लोग स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स और mandatory सर्टिफिकेट्स को मिक्स कर देते हैं तो उन्हीं को हम लोग trading certificates के नाम से जानते हैं। यानी कि जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं सबको हम trading certificates बोल सकते हैं, लेकिन जो बाय लॉ है उनको स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स बोलते हैं। और जो रिक्वायरमेंट्स होती है, जैसे कि अगर कोई भी इंडियन वाटर में सेल कर रहा है, अगर इंडियन गवर्नमेंट का कोई रिक्वायरमेंट्स है कि अगर कोई भी वेसल इंडियन, इंडियन वाटर्स में आता है तो उनके पास डॉक्यूमेंट ऑफ ऑथराइजेशन होना चाहिए। अगर कोई बल्क कैरियर है, ऐसा नियम है इंडिया में, क्योंकि एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें एक बल्क कैरियर कैप्साइज कर गया था, तो उन्होंने बोला कि Indian merchant shipping act, act का याद नहीं है नाम, बट उन्होंने बोला था कि वैसे ही बल्क कैरियर अब इंडिया, इंडियन वाटर में उनको परमिशन मिलेगा आने के लिए जिनके पास डॉक्यूमेंट ऑफ ऑथराइजेशन होता है। तो ऐसे करके तो ये जो डॉक्यूमेंट ऑफ ऑथराइजेशन हुआ वो एक mandatory सर्टिफिकेट्स हुआ। और जैसे ही दोनों को मिक्स कर देते हैं, जो भी स्टैट्यूटरी सर्टिफिकेट्स है और mandatory सर्टिफिकेट्स है, तो हम उनको trading certificates के नाम से बोल सकते हैं।